तो अब हम बात करेंगे जूलॉजी सेक्शन जो था NEET 2024 का, उसके क्वेश्चन 151 से 200 तक, यानी कि सारे क्वेश्चन हम डिस्कस करने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, following are the stages of the pathway for the conduction of an action potential through the heart. तो दोस्तों सबसे पहले क्या होगा, pace maker of the heart के पास जाएगा एस ए नोड। उसके बाद क्या होगा दोस्तों, ए वी नोड के पास जाएगा। ए वी नोड नोड से किसके पास जाएगा, ए वी बंडल के पास जाएगा। तो आपका क्या हो जाएगा, ई सी ए। उसके बाद क्या होगा दोस्तों, बंडल ब्रांचेस में जाएगा और फाइनली किसके पास जाएगा, परकिंजे फाइबर्स के पास जाएगा। तो आपका ये ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों in both sexes of cockroach a pair of jointed filamentous structure called anal cerci are present on. तो दोस्तों एनल सर्काई कौन से सेगमेंट पे होते हैं, लास्ट सेगमेंट पे, टेंथ सेगमेंट में होते हैं। तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, flippers of penguins and dolphins are example of. तो दोस्तों ये, ये कौन से ऑर्गन्स होते हैं, एनल ऑर्गन्स, और ये जो है कन्वर्जेंट इवोल्यूशन का एग्जाम्पल है। तो आपका ये सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अब आपको बताना है कौन फैलोपियन ट्यूब का कंपोनेंट नहीं है। तो दोस्तों यूट्राइन फंडस देख के ही पता चल रहा है कि ये फैलोपियन ट्यूब का कंपोनेंट नहीं है। इस्थमस, एम्पुला और इन्फंडिबुलम तो हैं कंपोनेंट्स, तो इसका ए हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, आपको बताना है करेक्ट सीक्वेंस है पास्ट टू रिसेंट। तो दोस्तों सबसे पहले तो होमोसेपियंस यानी कि हम तो सबसे रिसेंट ही हैं, तो बी लास्ट में आ, आना चाहिए। तो बी लास्ट में आया आएगा तो ये टू और थ्री तो वैसे ही चलेगा। सबसे पहले क्या कौन आए दोस्तों, होमो हैबिलिस आए, तो आपका डी हो जाएगा। उसके बाद कौन आए, होमो, तो सबसे पहले आपके होमो हैबिलिस आए तो आपका ए हो जाएगा। उसके बाद होमो इरेक्टस आए, उसके बाद होमो निएंडरथेलेंसिस, उसके बाद हम, तो आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, स्टेरॉयड हार्मोन कौन सा नहीं है। तो दोस्तों कॉर्टिसोल ये आपका स्टेरॉयड हार्मोन है, आप जानते हैं। प्रोजेस्ट्रॉन स्टेरॉन लग गया तो ये भी स्टेरॉयड है। टेस्टोस्टेरॉन में भी स्टेरॉन है तो ये भी स्टेरॉयड है। ग्लूकागॉन दोस्तों जो अल्फा सेल ऑफ पेनक्रियाज से निकलता है वो क्या है, पेप्टाइड हार्मोन है। तो do D option इसका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन दोस्तों आपको मैच करना है। तो दोस्तों अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन आप जानते हैं एम्फिसीमा के लिए बनाया जाता है, तो ए का थ्री हो, हो जाएगा। तो इन दोनों को आप ऐसे ही एलिमिनेट कर सकते हैं। क्राइवन ए बी दोस्तों किसके लिए होता है, क्राइवन ए बी होता है आपके कॉर्ड बोरर के लिए, तो आपका बी फोर हो जाएगा। क्राइवन ए सी और क्राई टू ए बी किसके लिए होते हैं दोस्तों, कॉटन बॉलवर्म के लिए, तो सी का वन हो जाएगा। एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी जो है जीन थेरेपी भी कहते हैं, ए डी ए डेफिशिएंसी के लिए दी गई थी, तो आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अब आपको बताना है सेल डिवीजन के कौन से सही स्टेजेस को आपको बताना है। तो सबसे पहले क्या आता है दोस्तों, जी वन, उसके बाद एस, उसके बाद जी टू, उसके बाद कैरियोकाइनेसिस, उसके बाद साइटोकाइनेसिस। तो सबसे पहले क्या आएगा दोस्तों, आपका जी वन आएगा, तो जी वन इसमें है। उसके बाद क्या आएगा, ई के बाद सी आएगा, उसके बाद ए आएगा, उसके बाद डी आएगा, उसके बाद बी आएगा, तो आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों आपको बताना है हार्डी वीनबर्ग इक्विलिब्रियम को कौन डिस्टर्ब नहीं करेगा। तो दोस्तों कांस्टेंट जीन पूल में ही तो हार्डी वीनबर्ग इक्विलिब्रियम होता है, तो ये इसको डिस्टर्ब तो नहीं करेगा, तो आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आप ये तो जानते हैं जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन, ड्रिफ्ट और माइग्रेशन जो है ये उसको अफेक्ट करते हैं, तो ये आपका तीन जो है आपके सही हैं, लेकिन जो कांस्टेंट जीन पूल है इसको अफेक्ट नहीं करेगा। आगे बढ़ते हैं, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर कौन सा है? माइस्थीनिया ग्रेविस दोस्तों आप जानते हैं ये एक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है। रूमेटॉइड आर्थराइटिस भी दोस्तों एक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है। गाउट दोस्तों आपका कोई ऑटो इम्यून डिसऑर्डर नहीं है, ये दोस्तों आपका एक जेनेटिक डिसऑर्डर है, तो ये भी नहीं है। सिस्टम ल्यूपस, तो ये भी दोस्तों आपका एक जेनेटिक डिसऑर्डर है। अगर आपको इसके बारे में जानकारी थी भी नहीं तब भी आप एलिमिनेट कर सकते थे। सी नहीं है तो आपका ये ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, और आपका डी भी नहीं है तो ये नहीं होगा, तो आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, टाइफॉइड। तो दोस्तों टाइफॉइड किससे होता है? सैल्मोनेला टाइफी बैक्टीरिया है एक, ए का फोर हो जाएगा, तो आपका बी ऑप्शन वैसे ही करेक्ट हो जाएगा। लेशमेनियासिस दोस्तों आप जानते हैं एक प्रोटोजोअन फैलाता है। रिंगवर्म दोस्तों ट्राइकोडर्मा, रिंगवर्म दोस्तों ट्राइकोफाइटन, एपिडर्मोफाइटन ये सब फंगस फैलाते हैं, माइक्रोस्पोरम वगैरह। और जो फाइलेरियासिस है वो आपका एक नेमेटोड वाउकरेरिया बैनक्रॉफ्टी, तो आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, एक्सपिरेटरी कैपेसिटी। जो दोस्तों एक्सपिरेटरी कैपेसिटी में tidal volume plus E R V, तो आपका ए का टू हो जाना चाहिए, तो ए का टू तो ये दोनों एलिमिनेट हो जाएंगे। फंक्शनल रेसिडुअल कैपेसिटी दोस्तों आपका क्या होता है? Expiratory reserve volume plus residual volume, तो बी का फोर हो जाएगा। सी का दोस्तों वाइटल कैपेसिटी क्या होता है दोस्तों? E R V plus T V plus I R V, तो आपका सी का वन हो जाएगा। इंस्पिरेटरी कैपेसिटी क्या होता है दोस्तों? Tidal volume plus inspiratory reserve volume, तो आपका कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों फिर से मैच करना है, तो दोस्तों डाउन सिंड्रोम में क्या होता है? ट्राइजोमी ऑफ क्रोमोसोम 21, तो आपका ए का थ्री हो जाएगा, वैसे ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अल्फा थैलेसीमिया दोस्तों किससे रिलेटेड है? सिक्सटीन क्रोमोसोम से। बीटा थैलेसीमिया किससे रिलेटेड है? सिकल सेल ये वाले क्रोमोसोम से, इलेवेंथ क्रोमोसोम से। और लाइनफेल्टर में दोस्तों क्या हो जाता है? एक्स एक्स वाई क्रोमोसोम आपका पैटर्न बन जाता है, तो डी का टू हो जाएगा, तो आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अब आपको बताना है असर्शन दिया हुआ है F S H acts upon ovarian follicles in female, तो ये तो सही है। लेडिग सेल्स इन मेल, ये दोस्तों आपका गलत हो जाएगा, सर्टोली सेल के ऊपर ये एक्ट करता है, तो ए ऑप्शन आपका ए जो है वो आपका फॉल्स हो गया। तो ऐसे ही आप डी मार सकते हैं, रीज़न भी हम पढ़ लेते हैं। Growing ovarian follicle secrete estrogen in female where while interstitial cell secrete androgen in human being. Interstitial cell आप आपके दोस्तों कौन से होते हैं? लेडिग सेल और ग्रोइंग ओवेरियन फॉलिकल जो है ये एस्ट्रोजन सिक्रीट करती हैं, तो A is false but D is but R is true, तो आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, फिर से मैच करना है। प्लूरोब्राकिया दोस्तों आपका क्या है? एक टीनोफोरन है, तो ए का क्या हो जाएगा? टू हो जाएगा, तो ये आपके वैसे ही चले गए। रेडुला दोस्तों क्या है? मोलस्का में पाया जाने वाला ऑर्गन है, तो ए का टू बी का वन, तो बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। स्टोमोकोड दोस्तों किस में पाया जाता है हेमिकॉर्डेटा में। एयर ब्लैडर कौन से फिशेस में पाया जाता है? बोनी फिशेस में। तो डी का थ्री हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, डायकाइनेसिस। तो दोस्तों डायकाइनेसिस में आप बहुत पहले से पढ़ते आ रहे हैं कि टर्मिनलाइजेशन ऑफ कियाज्माटा होता है, तो ए का टू हो जाएगा, तो ये सी ऑप्शन वैसे ही का करेक्ट हो गया। पैचिटीन दोस्तों क्या होता है? रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल उसमें आ जाते हैं, बी का फोर हो जाएगा। जाइगोटीन में क्या होता है दोस्तों? साइनॉप्टिनिमल कॉम्प्लेक्स बनता है, सी का वन हो जाएगा। डी में दोस्तों क्या हो-, होता है दोस्तों? थिन थ्रेड लाइक वो दिखने लगते हैं क्रोमोसोम। आगे बढ़ते हैं, अब आपको बताएं टी आई प्लाज्मिड का फुल फॉर्म क्या है। कम्युनिटी पोस्ट में भी दोस्तों मैंने डाला था, ये ट्यूमर इंड्यूसिंग प्लाज्मिड है, वही इस बार आ गया है, तो आपका ये सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, कोकेन। कोकेन दोस्तों नाम से ही पता चला, इरेथ्रोजाइलम इन्होंने लिखा है, पूरा नाम क्या होता है? इरेथ्रोजाइलम कोका। ए का थ्री हो जाएगा, तो आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। हीरोइन दोस्तों किससे मिलता है हमको? पेपेवर सोमनीफेरम से, तो बी का फोर हो जाएगा। मॉर्फिन दोस्तों क्या है? एक बहुत ही अच्छा सेडेटिव है, पेन किलर भी है। और क्या है? मरीजुआना। मरीजुआना क्या है तो दोस्तों? कैनबिस सटाइवा से मिलता है, तो डी का टू हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, T A C A T T G G ये आपको एक दिया हुआ है, आपको बताना है कि correct product of D N A dependent R N A polymerase. तो दोस्तों टेम्पलेट ये दिया हुआ है, तो ये उसका उल्टा बनेगा, फाइव डैश से थ्री डैश बनेगा। तो टी की जगह क्या आ जाएगा? ए आ जाएगा, और ए के साथ कौन मैच करेगा दोस्तों? You match करेगा, तो ए यू, उसके बाद सी के बाद जी, उसके बाद ए के बाद आपका फिर से यू। तो फिर जब आप इसको पूरा सॉल्व करेंगे तो आपका ये ए ऑप्शन बनकर आ जाएगा। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों, फिर से मैच करना है। पॉन्स में दोस्तों क्या होता है, आपके डिफरेंट रीजन ऑफ ब्रेन जो है वो आपके क्या होते हैं, कनेक्ट होते हैं। तो ए का थ्री हो जाएगा, तो ए का थ्री से ये सारे ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएंगे, तो बी ऑप्शन करेक्ट भी हो जाएगा। हाइपोथैलेमस दोस्तों आप जानते हैं न्यूरोसिक्रेटरी सेल होते हैं उसमें, तो बी का फोर हो, हो जाएगा। मेडुला दोस्तों आप जानते हैं न्यूमोटॉक्सिक सेंटर हो, होता है, नहीं रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर हो, हो, होता है, तो उसमें सी का टू हो जाएगा। सेरिबेलम में दो-, दोस्तों क्या होता है, एडिशनल स्पेस वो प्रोवाइड करता है, तो आपका बी का वन हो जाएगा, तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, फिर से मैच करना है। तो दोस्तों लाइपेज किसको तोड़ेगा, लिपिड्स को। लिपिड्स क्या होते हैं, एस्टर्स ऑफ फैटी एसिड, तो ए का क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, तो ए का टू हो जाएगा, तो सी ऑप्शन वैसे ही करेक्ट हो गया। न्यूक्लियस दोस्तों कि-, किसको तोड़ेगा, न्यूक्लियोटाइड्स के बीच के फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड को। प्रोटियोज दोस्तों कि-, किसको तोड़ेगा, प्रोटीन के पेप्टाइड बॉन्ड को। और अमाइलेज किसको तोड़ेगा, कार्बोहाइड्रेट्स के ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड को। आगे बढ़ते हैं, नेचुरल कॉन्ट्रासेप्टिव कौन नहीं है, तो दोस्तों कॉइटस इंटरप्टस तो है, पीरियोडिक असिस्टेंस भी है, लैक्टेशनल भी है, लेकिन वॉल्ट्स जो हैं वो दोस्तों आपके एक बैरियर मेथड है, ट्रेडिशनल नहीं है। डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, ये आपको पहले स्केलेटल मसल दिया हुआ है, तो इसको तो आप हटा ही नहीं, जो स्मूथ और इनवॉलेंट्री दिए हुए हैं। इसके बाद क्या है, ये दोस्तों आपका स्केलेटल जो है आपको ट्राइसेप्स में मिलेगा। ये जो बी है वो आपको कहाँ मिलेगा, स्टमक में मिलेगा, तो आपका बी स्टमक मिलेगा और जो दोस्तों आपका सी जो कार्डियक है वो आपका हार्ट में मिलेगा, तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अब आपको बताना है इनकरेक्ट स्टेटमेंट। अब bioreactor provides optimal growth condition, तो ये तो आपका सही स्टेटमेंट है। Most commonly used bioreactors are of stirring type, तो ये भी आपका एक सही स्टेटमेंट है। स्मॉल स्केल बैक्टीरियल कल्चर्स, ये आपका गलत स्टेटमेंट है। लार्ज स्केल पर हम बायो रिएक्टर्स का यूज़ करते हैं। और ये भी सही है कि इनमें agitator system, O two delivery system और फोम कंट्रोल सिस्टम होता है। तो आपका कौन सा इनकरेक्ट है? सी वाला, तो सी कौन सी का ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, असर्शन रीजन दिया है, breast feeding during initial period of infant growth is recommended by doctors for bringing a healthy baby. तो ये दोस्तों आपका सही स्टेटमेंट है। ब्रेस्ट फीडिंग में दोस्तों कौन सी एंटीबॉडी मिलती है? आई जी ए, जो आपका जो इनिशियल मिल्क होता है, कोलेस्ट्रम जो है, उसमें क्या होता है दोस्तों, सेवरल एंटीबॉडीज़ होती हैं जो कि रेजिस्टेंस प्रोवाइड करती हैं, इम्यूनिटी उसको प्रोवाइड करती हैं। तो आपका असर्शन भी सही है, री, री, रीज़न भी सही है, एक्सप्लेनेशन भी है, तो ए आपका हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनाने के लिए क्या चाहिए? तो दोस्तों उसके लिए हमें चाहिए पड़ता है हाई पी सी ओ टू, तो आपको नहीं चाहिए, हाई पी ओ टू चाहिए और लेस एच प्लस कंसनट्रेशन चाहिए, तो बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। हाई एच प्लस दोस्तों हम हमको नहीं चाहिए और हाई टेम्परेचर भी नहीं चाहिए। आगे बढ़ते हैं, कॉमन कोल्ड। तो दोस्तों कॉमन कोल्ड किससे होता है? आप जानते हैं राइनो वायरस से होता है, तो ए का थ्री हो जाएगा, तो ऐसे ही सी ऑप्शन करेक्ट भी हो जाएगा। हिम हीमोजोइन दोस्तों जब मलेरिया हो जाता है तब आर बी सी, तो बी का वन हो जाएगा। विडाल टेस्ट दोस्तों किसके लिए हो, होता है? टाइफाइड के लिए होता है, सी का टू हो जाएगा। एलर्जी दोस्तों किससे होती है? डस्ट माइट से होती है, तो आपका डी का फोर हो जाएगा। तो ऐसे सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, एनालिड्स आर ट्रू सिलोमेट्स, तो ये तो आपका सही स्टेटमेंट है। एनालिड्स जो है ट्रू सिलोमेट है। प्लेटी हेलमेंथिस के बाद एसहेलमेंथिस सूडोसिलोमेट, उसके बाद सारे ट्रू सिलोमेट, तो आपका ए ऑप्शन क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। बाकी तो दोस्तों गलत है कि पॉरीफेर एंड सीडोसिलोमेट होते हैं और एस हेलमेंथिस दोस्तों सीडोसिलोमेट है तो उनको ए सिलोमेट दिया हुआ है, और जो प्लेटी हेलमेंथिस है वो दो दोस्तों आपके ए सिलोमेट होते हैं, तो ये बाकी गलत है, ये आपका सही स्टेटमेंट है। आगे बढ़ते हैं, नॉन मेडिकेटेड आईयूडी। तो दोस्तों नॉन मेडिकेटेड जो है उसका एग्जांपल होता है आपका लिपेज लूप, तो ए का आपका थर्ड हो, हो जाएगा। तो ये ऑप्शन आप एलिमिनेट कर सकते हैं। कॉपर रिलीजिंग आईयूडी दोस्तों आपकी मल्टी लोड 375 होती है, तो बी का वन हो जाएगा। हार्मोन रिलीजिंग कौन सी होती है दो, दोस्तों? L N G twenty, प्रोजेस्टास्टेट, ये सब होती हैं, तो सी का फोर हो जाएगा। इम्प्लांट दोस्तों क्या कंटेन करते हैं? प्रोजेस्ट्रॉन, तो आपका डी का टू हो जाएगा। तो ए का थ्री, बी का वन, सी का फोर और डी का टू, तो आपका ये डी का डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। आ, आगे बढ़ते हैं, पहला क्वेश्चन है, in the nephrons the descending loop of loop of Henle is impermeable to water and permeable to electrolytes. तो ये गलत हो गया दोस्तों, जो असेंडिंग लिम्ब होती है वो इम्परमिएबल टू वाटर होती है और परमिएबल टू इलेक्ट्रोलाइट्स होती है। तो आपका जो वन है वो आ, आपका गलत हो गया। The proximal convoluted tubule PCT is lined by simple columnar brush border, तो ये आपका गलत हो गया। यहाँ पर दोस्तों क्यूबॉइडल एपिथेलियम आपको देखने को मिलता है, तो वन भी करेक्ट इनकरेक्ट है, टू भी आपका इनकरेक्ट है, तो बोथ जो है वो फॉल्स हो जाएंगे, बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों आपको दिया हुआ है एक्स और वाई यहाँ पर दिया हुआ है, गायब किया हुआ है इस एनसीईआरटी के डायग्राम से। तो दोस्तों जो आपका एक्स है वो आपका क्या हो जाएगा, ओ आर आई हो जाएगा, जो कि कॉपी नंबर को कंट्रोल करता है। तो आपका जो एक्स है वो तो कॉपी नंबर को कंट्रोल करता है, तो आपका ये बी ऑप्शन करेक्ट हो जाना चाहिए। और दोस्तों जो अब आपका वाई है वो आपका क्या है, आर ओ पी है, तो वो क्या है, एक प्रोटीन जो है वो रेप्लिकेशन में जो इन्वॉल्व होता है, तो ये बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, आपको बताना है एक्सोनीम। तो दोस्तों एक्सोनीम कहाँ पाया ज़्यादा, सिलिया और फ्लैजेला में, तो ए का टू हो जाएगा। कार्टव्हील पैटर्न दोस्तों सेंट्रियोल में होता है, तो बी का वन हो जाएगा। क्रिस्टे दोस्तों कहाँ होते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया में होते हैं, तो सी का फोर हो जाएगा। सैटेलाइट डीएनए कहाँ होता है, क्रोमोसोम में होता है, तो आपका डी का थ्री हो जाएगा। तो दोस्तों कौन सा ऑप्शन यहाँ पर सही बनेगा, ए का टू बी का वन, तो आपका ये डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, मैच करना है आपको। तो दोस्तों जो टेरोफाइलम है वो वो आपकी कौन सी फिश होती है, एंजल फिश होती है, तो ए का थ्री हो, हो जाएगा, तो इससे ये आप ये एलिमिनेट कर सकते हैं। मैगजीन क्या है दोस्तों, आपकी कौन सी फिश है, हैग फिश है, तो आपका बी का वन हो जाएगा। ए का थ्री बी का वन, तो आपका बी ऑप्शन करेक्ट भी हो जाएगा। प्रेस्टिज दोस्तों आप जानते हैं सौ फिश है, और एक्सोसीटस दोस्तों बहुत ही फेमस है, फ्लाइंग फिश है, तो आपका ये बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, फाइब्रस जॉइंट। तो दो दोस्तों फाइब्रस जॉइंट कहाँ पाए जाते हैं, स्कल में, तो ए का क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, तो आपका डी ऑप्शन वैसे ही करेक्ट हो जाएगा। कार्टिलेजियस जॉइंट दोस्तों एक्सिस और एटलस के बीच में बी का वन हो, हो जाएगा। हिंज जॉइंट दोस्तों कहाँ पाए जाते हैं, ह्यूमरल और पेक्टोरल गर्डन में नहीं पाए जाते, ये नी में पाए जाते हैं, माफ़ कीजिएगा। सी का फोर हो, हो जाएगा। बॉल एंड और सॉकेट जॉइंट दोस्तों ह्यूमरस और पेक्टोरल गर्डल के बीच में डी का टू हो, हो जाएगा, तो आपका ऑप्शन तो वैसे ही बन, बन गया था, डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, the presence और absence of hymen is not a reliable indicator of virginity. तो ये दोस्तों आपका सही स्टेटमेंट है कि जो हाइमन का जो प्रेजेंस या फिर एब्सेंस है एक रिलायबल इंडिकेटर नहीं है वर्जिनिटी का, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये ऑप्शन आपका जो है, ये जो आपका स्टेटमेंट है वो आपका सही हो, हो जाएगा। The hymen is torn during first coitus only, तो ये आपका गलत हो जाएगा। स्पोर्ट्स से और से भी ये टूट सकता है फिजिकल एक्टिविटी से। तो आपका जो वन है वो आपका ट्रू हो जाएगा, टू आपका फॉल्स हो जाएगा, तो आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। Goss competitive exclusion principle states that two closely related species competing for different, दोस्तों यहाँ पर सेम रिसोर्सेस आना चाहिए, तो आपका ये ये जो है आपका क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। According to Goss principle during competition the inferior will be eliminated, this may be true if resources are limiting. तो ये आप, आपका दोस्तों करेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा। तो आपका जो क्या है स्टेटमेंट वन आपका फॉल्स है, लेकिन स्टेटमेंट टू है जो आपका ट्रू है, तो आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, मैच करना है आपको। तो दोस्तों structures used for storing food, तो दोस्तों ये बाद में है, क्रॉप है ये, तो ए का तो डी हो जाएगा। Ring of six eight blind tubules, तो दोस्तों ये ब्लाइंड हेपाटिक सी का होते हैं, बी का आपका टू हो जाएगा। Hundred to one fifty yellow coloured thin आपकी जो मिड गट और हाइंड गट के बीच में मालपीजियन ट्यूब्यूल्स मिलते हैं, और ये जो स्ट्रक्चर फॉर ग्राइंडिंग फूड है वो आपका क्या है, गिजार्ड है। तो आपका क्या था, ए का आपका फोर था, ए का फोर था, बी का टू था और सी का थ्री था, तो आपका ये ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अब आपको बताना है नॉन कॉर्डेट के बाद में कौन सी बात सही है। Pharynx is perforated by gill slits, तो ये तो कॉर्डेट का फीचर है, तो ये आपका वैसे ही गलत हो गया। नोटोकॉर्ड इज एब्सेंट, तो ये आपका सही स्टेटमेंट है क्योंकि इसीलिए उनका नाम नॉन कॉर्डेट है। Central nervous system is dorsal, तो ये दोस्तों आपका गलत स्टेटमेंट आपका हो जाएगा क्योंकि इनमें क्या है दोस्तों, सेंट्रल नर्वस सिस्टम जो है वो आपका वेंट्रल होता है। Heart is dorsal if present, तो ये इनके बारे में सही बात है, तो आपका बी और डी दोनों सही हो गए। Post anal tail is absent, ये, ये भी इनका सही स्टेटमेंट है, तो बी डी ई आपका सही स्टेटमेंट हो जाएगा, सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अब दोस्तों आप आपको बताना है जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन के बारे में कौन सी बात सही है। तो दोस्तों juxta medullary are located in columns of Bertin, ये तो उनके बारे में बात सही नहीं है। Renal corpuscle of juxta medullary nephron lies in the outer portion of renal medulla, ये भी दोस्तों आपका गलत स्टेटमेंट है। Loop of Henle of juxta medullary nephron runs deep to medulla, ये आपका सही स्टेटमेंट है कि जो जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन्स होते हैं उनका जो लूप ऑफ हेनले है वो मेडुला तक जाता है। ये आ, आपका गलत स्टेटमेंट है क्योंकि दोस्तों आप जानते हैं कि जो कॉर्टिकल नेफ्रॉन है वो सेवेंटी परसेंट होते हैं, तो जो जक्स्टा मेडुलरी है उनको आउट नंबर नहीं कर पाते हैं। आगे बढ़ते हैं, the cerebral hemisphere are connected by nerve tract known as corpus callosum, तो ये आपका सही स्टेटमेंट है। The brain stem consist of medulla oblongata, pons and cerebrum, cerebrum तो नहीं आता, वन आपका करेक्ट आपका करेक्ट हो जाएगा, लेकिन टू आपका इनकरेक्ट, तो सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अब दोस्तों ये स्टेटमेंट है, bone marrow is the main lymphoid organ where all blood cell including lymphocells are produce. तो ये तो आपका सही स्टेटमेंट है। Both bone marrow and thymus provide micro environment for the development of and maturation of T lymphocyte. तो ये भी आपका सही स्टेटमेंट है। तो आपका जो वन है और टू है दोनों करेक्ट है, तो आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों regarding catalytic cycle of enzyme action correct the correct sequential steps. तो दोस्तों सबसे पहले क्या होता है, सबस्ट्रेट जो है वो एक्टिव साइट के साथ बाइंड करेगा, तो आपका सबसे पहले क्या आएगा, ई आएगा। उसके बाद क्या हो, होगा दोस्तों, जो आपका सबस्ट्रेट है वो एंजाइम के साथ एक कॉम्प्लेक्स बनाएगा, तो सबस्ट्रेट एंजाइम कॉम्प्लेक्स बनेगा तो ई ए हो जाएगा। उसके बाद क्या होगा दोस्तों, जो केमिकल बॉन्ड ऑफ सबस्ट्रेट है उसको तोड़ देंगे तो ई ए डी हो जाएगा। उसके बाद क्या होगा दोस्तों, प्रोडक्ट बन जाएंगे, सी हो जाएगा। उसके बाद क्या होगा दोस्तों, फिर से एंजाइम रेडी हो जाएगा एक और साइकिल करने के लिए। तो दोस्तों आपका बी ऑप बी आपका लास्ट में आ, आएगा, आप पहले भी ऐसा कर सकते थे। आगे बढ़ते हैं, जी एन आर एस। तो दोस्तों जो एल एच है उसके साथ कौन आता है, एफ एस एच आता है, दोनों भाई भाई हैं, तो एल एच और एफ एस एच, तो ये एफ एस एच नहीं है यहाँ पर, तो इनको आप हटा सकते हैं। इसके बाद क्या होगा दोस्तों, जो एल एच है वो लेडिग सेल के ऊपर काम करता है, तो ए तो आपका एफ एस एच है और बी आपका लेडिग सेल है, तो ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। जो आपका जो एफ एस एच है वो सर्टोली सेल के ऊपर काम करेगा, जो कि कुछ फैक्टर्स को बनाएगा जो कि स्पर्मियोजेनेसिस में अपना अहम रोल देंगे। ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, मीजोजोइक एरा। तो दोस्तों मीजोजोइक एरा बिल्कुल डायनासोर्स का एरा है, तो आपका ए का थर्ड आपका हो, हो जाएगा। प्रोटीरोजोइक एरा दोस्तों सबसे पुराना एरिया जब लोअर इन्वर्टिब्रेट आपके फ्लरिश हुए थे, तो बी का वन हो जाएगा, आपका ए का थ्री हो जाएगा और बी का वन हो जाएगा, तो आपका इसके बाद है सीनोजोइक एरा। तो दोस्तों सीनोजोइक एरा है वो आपका मैमल्स का एरा है, तो आपका सी का फोर हो जाएगा, ए का थ्री, बी का वन और सी का फोर, तो आपका ये डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। पैलियोजोइक एरिया दोस्तों आप जानते हैं कि ये फिश और एम्फीबिया का एरा है, तो इसका डी ऑप्शन दोस्तों करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यूनिसेलुलर ग्लैंडुलर एपिथेलियम। तो दोस्तों unicellular glandular epithelium goblet cell of alimentary canal, तो ए का आपका क्या हो जाएगा, थर्ड हो जाएगा, तो ये आपके सारे इनकरेक्ट हो गए, तो सी ऑप्शन है वैसे ही करेक्ट हो गया। कंपाउंड एपिथेलियम दोस्तों आपका कहाँ पाया जाता है, moist surface of buccal cavity, तो आपका बी का फोर हो जाएगा। Multicellular glandular epithelium salivary glands, इसके बाद क्या एंडोक्राइन यानी कि पैनक्रियास, डी का टू हो जाएगा क्योंकि ये हार्मोन भी रिलीज करता है। आगे बढ़ते हैं, आरएनए पॉलीमरेज थ्री दोस्तों आप जानते हैं एस एन आर एन एस और टी आर एन ए के लिए होता है, तो आपका ए का फोर हो जाएगा, तो ये आपके बाकी इनकरेक्ट हो गए, तो डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। तो टर्मिनेशन फैक्टर दोस्तों आपका कौन, कौन सा होता है, रो फैक्टर होता है, तो आपका बी का थ्री हो जाएगा। स्प्लाइसिंग ऑफ एक्सिन में दोस्तों क्या होता है, S N R N P इसके साथ ये रिलेटेड होता है। टाटा बॉक्स जो दोस्तों कहाँ होता है, प्रमोटर के पास होता है। तो आपका ये डी का टू हो जाएगा, तो आपका डी ऑप्शन करेक्ट। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अब आपको बताना है एबीओ ब्लड ग्रुपिंग के हिसाब से ब्लड ग्रुप ऑफ फादर जो है आपका क्या है, बी प्लस है, मदर का ए प्लस है और चाइल्ड का ओ प्लस है। There respective genotype can be. तो दोस्तों फादर का क्या है ब्लड ग्रुप आपका बी प्लस है, तो आप उनका तो ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, लेकिन हम चाइल्ड का देखें तो चाइल्ड का ओ प्लस है, तो हम यहाँ से बहुत सारे ऑप्शन एलिमिनेट कर सकते हैं जल्दी करने के लिए। आई बी आई तो दोस्तों ये तो नहीं होगा, आई ए आई ये भी नहीं होगा, तो आपका जो सी डी ई है वो वैसे ही चलेगा ही। अब दोस्तों आपको आपके पास है आई बी आई और आई ए आई, तो दोस्तों यहाँ से आपका बन सकता है आई आई, तो आपका ये जो ओ है वो आपका यहाँ से बन सकता है, तो ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यहाँ से तो नहीं बनेगा आई बी आई बी और आई ए आई ए से, तो ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, पी वेव दोस्तों ये बहुत बार आया हुआ है ये क्वेश्चन। तो दोस्तों जो आपका पी वेव है वो आपका रिप्रेजेंट करता है डीपोलराइजेशन ऑफ एट्रिया को, तो आपका क्या हो जाएगा, ए का थ्री हो जाएगा। ऐसा ही आपका बी ऑप्शन करेक्ट भी हो जाएगा। क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स दोस्तों बहुत फेमस है depolarisation of ventricles. T wave दोस्तों आपका रिपोलराइजेशन ऑफ वेंट्रिकल्स, और जो टी पी गैप है वो आपका कहता है कि जो हार्ट मसल है वो इलेक्ट्रिकली साइलेंट है, तो आपका जो डी का वन हो जाएगा, तो आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ अगला क्वेश्चन है दोस्तों, आपको ये पहला स्टेटमेंट दिया हुआ है mitochondria and chloroplast both double membrane bound organelles, तो ये तो आपका सही स्टेटमेंट हो गया, तो ये आपका वन जो है वो आपका टू है। Inner membrane of mitochondria is relatively less permeable, तो ये दोस्तों आपका गलत स्टेटमेंट हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों जो एन सी आर टी है उसमें आप सेल यूनिट ऑफ लाइफ में लाइन है कि जो क्लोरोप्लास्ट है उसकी जो सेल मेम्ब्रेन है वो माइटोकॉन्ड्रिया से लेस परमिएबल हो, होती है, तो यहाँ तो उल्टा दिया है, तो one is two but two is incorrect, तो आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों एक्सॉल्थेल्मिक गॉइटर। तो दोस्तों एक्सॉल्थेल्मिक गॉइटर कब होता है, hyper secretion of thyroid gland जब आपका हो, जा, हो जाता है, तो ए का थ्री हो आपका हो जाएगा, तो ये दोनों एलिमिनेट हो गए। एक्रोमेगली दोस्तों किसमें होता है, excessive growth, excessive secretion of growth hormone से होता है, तो आपका बी का फोर हो जाएगा। कुशिंग सिंड्रोम दोस्तों एन सी आर टी में नहीं है, तब भी दोस्तों आपको पता हो, होना चाहिए कि ये जो कॉर्टिसोल का एक्सेस सिक्रेशन से होता है, मून फेस और हाइपर ग्लाइसीमिया इसके क्या होते हैं सिम्टम्स होते हैं। आप इस आपको अगर नहीं भी पता था तो आपको पता होना चाहिए कि जो क्रेटिनिज्म है वो हाइपोसिक्रेशन ऑफ थायराइड ग्रोथ की वजह से हो, होता है, तो डी का टू हो जाएगा आपका ये डी।